नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Malti Sharma पर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे शंकर भगवान की प्रिय वस्तु रुद्राक्ष के बारे में। शास्त्रों के अनुसार महादेव के नेत्रों से रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई थी। रुद्राक्ष को सभी सिद्धियों का देने वाला माना जाता है। रुद्राक्ष धारण करने से व्यक्ति को सकारात्मक ऊर्जा मिलती है। रुद्राक्ष कई प्रकार के होते हैं। एक से लेकर चौदह मुखी तक रुद्राक्ष पाए जाते हैं। इसके अतिरिक्त गौरी शंकर और गणेश रुद्राक्ष भी पाए जाते हैं। मान्यता के अनुसार रुद्राक्ष धारण करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। रुद्राक्ष की माला पहनने से हृदय स्वस्थ रहता है और हाई ब्लड प्रेशर के लिए भी रुद्राक्ष को अच्छा माना गया है। सिर दर्द, तनाव और घबराहट को दूर करने के लिए भी रुद्राक्ष लाभकारी है। शिक्षा के क्षेत्र में भी अच्छे परिणाम मिलते हैं। रुद्राक्ष पहनने से तनाव से दूर रहते हैं, लेकिन रुद्राक्ष पहनने में कुछ सावधानियां रखनी जरूरी हैं। रुद्राक्ष हमेशा लाल धागे या पीले धागे में ही पहनना चाहिए। इसे अमावस्या, पूर्णिमा या सोमवार के दिन धारण करना अति शुभ माना गया है। रुद्राक्ष एक, सत्ताईस, चौवन या एक सौ की आठ की संख्या में धारण करना चाहिए। इसको धारण करने के बाद मांस और मदिरा का सेवन ना करें। रुद्राक्ष को धातु के साथ धारण करना बहुत शुभ होता है। इसको सोने, चांदी या तांबे के साथ धारण किया जा सकता है। रुद्राक्ष को सोते समय उतार देना अच्छा होता है। दूसरे का पहना हुआ रुद्राक्ष कभी नहीं पहनना चाहिए। अब मैं आपको रुद्राक्ष पहनने के फायदे के बारे में बताऊंगी। नंबर वन, शीघ्र विवाह के लिए दो मुखी या गौरी शंकर रुद्राक्ष पहनना चाहिए। नंबर दो, शिक्षा और एकाग्रता के लिए पंचमुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। नंबर तीन, स्वास्थ्य और आयु के लिए एक मुखी या ग्यारह मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। नंबर चार, नौकरी की बाधाओं से बचने के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। नंबर पाँच, गुस्सा छुड़ाने के लिए पंचमुखी रुद्राक्ष जिसके बीच में एक मुखी रुद्राक्ष हो पहनना चाहिए। भक्ति के लिए ग्यारह मुखी रुद्राक्ष को उत्तम माना गया है। इसके अलावा रुद्राक्ष को राशि के अनुसार भी पहना जा सकता है।
मेष और वृश्चिक राशि के लिए तीन मुखी रुद्राक्ष उत्तम माना गया है। ये रुद्राक्ष अग्नि और तेज का स्वरूप होता है। वहीं वृषभ और तुला राशि वालों के लिए छह मुखी रुद्राक्ष उत्तम माना गया है। इसको भगवान कार्तिकेय का स्वरूप माना गया है। मिथुन और कन्या राशि वालों के लिए चार मुखी रुद्राक्ष उत्तम माना जाता है। इसको ब्रह्मा जी का स्वरूप माना गया है। वहीं कर्क राशि वालों के लिए दो मुखी रुद्राक्ष धारण करना अति उत्तम होता है। सिंह राशि वालों के लिए एक मुखी रुद्राक्ष धारण करना चाहिए। इसको महादेव जी का स्वरूप माना गया है। धनु और मीन राशि वालों के लिए पांच मुखी रुद्राक्ष पहनना उत्तम होता है। वहीं मकर और कुंभ राशि वालों को सात मुखी रुद्राक्ष पहनना चाहिए। आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलती हूँ एक अच्छी जानकारी के साथ। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। मिलती हूँ एक दूसरी अच्छी जानकारी के साथ। हर हर महादेव।